हेलो दोस्तों, आज है 24 मई 2023 और 24 मई 2023 से जितने भी हरियाणा करेंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पिछली और पुरानी हरियाणा करेंट अफेयर का रिवीजन करेंगे और हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद haryana gk और haryana current affair के साथ में। और आप इस करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा राज्य में कब से अंत्योदय ऊर्जा सुरक्षा योजना आरंभ की गई है? तो हरियाणा में इस योजना की शुरुआत की गई है ऑप्शन बी 21 मई 2023 से। अब जान लेते इसके बारे में। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने 21 मई 2023 को एक लाख रुपए से कम आय वाले उन गरीब परिवारों के लिए अंत्योदय ऊर्जा सुरक्षा योजना आरंभ की है जिनकी बिजली के कनेक्शन बिल नहीं भरने की वजह से काट दिए गए हैं। और इस योजना के तहत ऐसे गरीब परिवारों से बकाया बिल राशि का कोई ब्याज नहीं लिया जाएगा और उन्हें बिजली के बिल की मूल राशि में से सिर्फ आधी राशि का ही भुगतान करना होगा। आपको इस योजना के बारे में ये जान लेना है। अब जिक्र हुआ था योजनाओं का, तो अन्य कुछ योजनाएं जान लेते हैं। हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पाँच मई 2023 को अपने जन्मदिवस के अवसर पर बुजुर्गों को तोहफा देते हुए मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना की शुरुआत की है। और हरियाणा में मुख्यमंत्री व्यापारी क्षतिपूर्ति बीमा योजना एक अप्रैल 2023 से शुरू हो चुकी है। और मुख्यमंत्री ने 16 मार्च 2023 को दयालु योजना या फिर दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय परिवार सुरक्षा योजना का शुभारंभ किया था। और हरियाणा में ई हरियाणा टिकटिंग परियोजना उनतीस नवंबर 2022 को कुरुक्षेत्र जिले से शुरू की गई थी। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य के वर्ष 2023 के पहले क्वार्टर यानी कि जनवरी 2023 से अप्रैल 2023 तक हरियाणा का लिंगानुपात कितना है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 909 है। अब जान लेते हैं, हरियाणा स्वास्थ्य विभाग ने वर्ष 2023 के पहले क्वार्टर जनवरी 2023 से अप्रैल 2023 तक का लिंगानुपात जारी किया है और रिपोर्ट के मुताबिक इस क्वार्टर में हरियाणा का लिंगानुपात 909 है। अब जिक्र हुआ था लिंगानुपात का, तो वर्ष 2022 में हरियाणा का लिंगानुपात 917 था, 2021 में 914 और 2020 में 922 था। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य के कितने किलोमीटर क्षेत्र से देश का पहला एलिवेटेड आठ लेन द्वारका एक्सप्रेस एक्सेस कंट्रोल गुजरेगा? तो ये एक्सप्रेस हरियाणा के कितने किलोमीटर क्षेत्र से गुजरेगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 18.9 किलोमीटर क्षेत्र से। अब जान लेते हैं, उनतीस पॉइंट छः किलोमीटर लंबाई वाला द्वारका एक्सप्रेसवे देश का पहला एलिवेटेड आठ लेन एक्सेस कंट्रोल एक्सप्रेसवे होगा, जो 18.9 किलोमीटर हरियाणा क्षेत्र से गुजरेगा। अब जिक्र हुआ था एक्सप्रेसवे का, तो अंबाला नारनौल ट्रांस हरियाणा एक्सप्रेसवे या फिर एन एच एक सौ बावन डी नारनौल से अंबाला के इस्माइलाबाद तक बनाया गया है और इसकी लंबाई दो सौ सत्ताईस किलोमीटर है और यह देश का तीसरा सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है, ये भी आपको नोट कर लेना है। और पूर्वी हरियाणा को पश्चिमी हरियाणा से जोड़ने के लिए डबवाली टू पानीपत एक्सप्रेसवे भी बनाया जाएगा और प्रदेश के ईस्ट हिस्से को वेस्ट के साथ कनेक्ट करने के लिए हिसार टू रेवाड़ी एक्सप्रेसवे भी बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक्स द्वारा जारी पुरुषों के जैवलिन थ्रो रैंकिंग में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो नीरज चोपड़ा इस रैंकिंग में ऑप्शन ए पहले स्थान पर आए हैं। अब जान लेते हैं, नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक द्वारा जारी पुरुषों के जैवलिन थ्रो रैंकिंग में पहला स्थान प्राप्त किया है और वे ऐसा करने वाले पहले भारतीय एथलीट बन गए हैं। अब जिक्र हुआ था नीरज चोपड़ा का, तो हाल ही में पंजाब यूनिवर्सिटी द्वारा नीरज चोपड़ा को खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और स्विट्जरलैंड देश ने 11 नवंबर 2022 से नीरज चोपड़ा को अपना फ्रेंडशिप एम्बेसडर भी नियुक्त किया है। और नीरज चोपड़ा को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 भी मिल चुका है। और नीरज चोपड़ा को खेल क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार 2022 भी मिला था। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस गांव की अनीता कुंडू ने माउंट मकालू पर्वत को फतेह किया है? तो अनीता कुंडू दोस्तों ऑप्शन बी फरीदपुर गांव से बिलोंग करती है। अब जान लेते हैं, हिसार जिले के फरीदपुर गांव की पर्वतारोही अनीता कुंडू ने माउंट मकालू को फतेह किया है और दोस्तों ये साथ ही साथ एवरेस्ट पर दोबारा से चढ़ाई कर रही है। अब जिक्र हुआ था अनीता कुंडू का, तो Tenzing Norgay national adventure award 2020 Anita Kundu को मिल चुका है। और नेपाल व चीन दोनों रास्तों से माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करने वाली प्रथम महिला बनी थी अनीता कुंडू, कुल तीन बार चढ़ाई कर चुकी है ये। अब दोस्तों जो भी हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। हरियाणा राज्य में कब से अंत्योदय ऊर्जा सुरक्षा योजना आरंभ की गई है? तो हरियाणा में इसकी शुरुआत इक्कीस नवंबर इक्कीस मई 2023 से की गई है। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य के वर्ष 2023 के पहले क्वार्टर जनवरी 2023 से अप्रैल 2023 का लिंगानुपात कितना है? तो 909 है।
नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य के कितने किलोमीटर क्षेत्र से देश का पहला आठ लेन द्वारका एक्सप्रेसवे गुजरेगा? तो अठारह पॉइंट नौ किलोमीटर क्षेत्र से गुजरेगा ये। नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक द्वारा जारी पुरुषों के जैवलिन थ्रो रैंकिंग में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इस रैंकिंग में नीरज चोपड़ा पहले स्थान पर आया है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस गांव की अनीता कुंडू ने माउंट मकालू पर्वत को फतेह किया है? तो अनीता कुंडू हिसार जिले के फरीदपुर गांव से बिलोंग करती है। अगर दोस्तों आपको हरियाणा से संबंधित किसी भी महीने किसी भी साल की हरियाणा करेंट अफेयर की पीडीएफ फाइल चाहिए विद इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में एक WhatsApp No मिल जाएगा, उस पर मैसेज करके भी आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। अब साथ ही साथ पिछली और पुरानी हरियाणा करेंट अफेयर का रिवीजन या टेस्ट कर लेते हैं। हरियाणा के किस जिले में विश्व का पहला पंजाबी धाम बनाया जाएगा? तो पहला पंजाबी धाम बनाया जाएगा ऑप्शन सी कुरुक्षेत्र जिले में। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस गांव में शहीद स्मारक बनाया जाएगा? तो इन गांव में से दोस्तों ऑप्शन सी रोहनात गांव में शहीद स्मारक बनाया जाएगा वह रोहनात गांव भिवानी जिले में पड़ता है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में मिक्स्ड यूज कॉमर्शियल प्रोजेक्ट के का निर्माण किया जाएगा? तो इसका निर्माण किया जाएगा ऑप्शन डी गुरुग्राम में। मुख्यमंत्री ने इसका उद्घाटन या इसका शिलान्यास किया था। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस सैनिक को दूसरी बार गैलेंट्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह दूसरी बार अवार्ड मिला है ऑप्शन डी सोनू अहलावत को, जींद जिले से बिलोंग करता है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में राज्य स्तरीय विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस मनाया गया था? तो ये बनाया गया था दोस्तों ऑप्शन डी कुरुक्षेत्र में। कब मनाया गया था? चौदह अगस्त दो हज़ार बाईस को। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस व्यक्ति को हैंडबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष बनाया गया है? तो इसका अध्यक्ष बनाया गया है ऑप्शन सी दिग्विजय सिंह चौटाला को। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता दिवस 2022 के अवसर पर हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने किस जिले में राष्ट्रीय ध्वज फहराया था? तो राज्यपाल के द्वारा दोस्तों ऑप्शन बी अम्बाला कैंट में फहराया गया था, मुख्यमंत्री के द्वारा पानीपत में। नेक्स्ट है, हरियाणा का कौन सा विश्वविद्यालय राष्ट्रीय शिक्षा नीति को पूर्ण रूप से लागू करने वाला राज्य का पहला विश्वविद्यालय बन गया है? तो ऐसा करने वाला ऑप्शन बी के के यूनिवर्सिटी पहली विश्वविद्यालय बन गई है।
नेक्स्ट है, हरियाणा के किस पुलिस अधिकारी को स्वतंत्रता दिवस 2022 के अवसर पर राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है? तो यह पदक मिला है ऑप्शन सी श्रीकांत जाधव को। नेक्स्ट है, हरियाणा का कौन सा संस्थान पशुओं के गर्भधान कराने के लिए ओजोन विधि का प्रयोग करेगा? तो इसके लिए ऑप्शन सी लवास यूनिवर्सिटी ओजोन विधि का प्रयोग करेगी। अब साथ साथ कल वाली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन या टेस्ट कर लेते हैं। हरियाणा के किस जिले से कम्युनिटी पुलिसिंग और आउटरीच कार्यक्रम हरियाणा उद्योग का शुभारंभ किया गया है? तो गुरुग्राम जिले से। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार द्वारा जेलों में आजीवन कारावास की सजा काट रहे कैदियों के परिवारों को कितने रुपए की सामाजिक पेंशन दी जाएगी? तो सताईस सौ पच्चीस, सताईस सौ पचास और उनके लड़कों को दोस्तों संतानों को अठारह सौ पचास रुपये मिलेंगे। नेक्स्ट है, हरियाणा में कहाँ पर उत्तर भारत का पहला corporate governance research and training केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो मानेसर में। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस व्यक्ति को अटल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? संजीव राणा को। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में सबसे पहले कितने जिलों में भूटान की तर्ज पर हैप्पीनेस इंडेक्स सर्वे किया जाएगा? तो चार जिलों में, अम्बाला, फरीदाबाद, करनाल और हिसार में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा के किस जिले की पर्वतारोही मीनू ने माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है? तो मीनू दोस्तों ऑप्शन सी हिसार जिले के डाटा गांव की रहने वाली है। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में उत्तर भारत की पहली क्लाइंबिंग वॉल बनाई जाएगी? अगर आपको कोई भी पीडीएफ फाइल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।